कोरोना महामारी फैलने के बाद मार्च 2020 में देश भर में लॉकडाउन लगने के बाद भारतीय Railway की यात्री सेवाओं को भी निलंबित कर दिया गया था। लेकिन कोरोना के मामलों में कमी आने और वैक्सीन आने के बाद से ही Railway लगातार पटरी पर आने का प्रयास फिर से कर रहा है। एक तरफ यात्री ट्रेनों में बढ़ोतरी की जा रही है, लेकिन अभी तक टिकट में मिलने वाली छूट में रियायत और वरिष्ठ नागरिकों को मिलने वाली रियायतें भी अभी तक बंद हैं। बता दें कि लॉकडाउन से पहले वरिष्ठ नागरिकों में महिलाओं को 50% और पुरुषों को 40% रियायत मिलती थी, जिसमें महिलाओं की न्यूनतम आयु सीमा 58 साल और पुरुषों के लिए 60 वर्ष है। आपको बता दें कि Railway फिलहाल 3 Category में यात्रियों को छूट दे रही है, तो वहीं 3 श्रेणियों में दिव्यांग की 4 श्रेणियों में स्टूडेंट्स और मरीज के 11 Category में छूट मिल रही है। हालांकि कोरोना लॉकडाउन से पहले भारतीय Railway करीब 30 Category में यात्रियों को छूट दे रही थी।
जीरो नंबर हटा के वो ट्रेन के नॉर्मलाइजेशन हुआ है। ये सारी चीज़ें हुई थी कि कोविड के दौरान में बहुत सारी ट्रेनें कैंसिल हो गई थी या कम कर दी गई थी, तो नीड बेसिस ट्रेन चलाई गई उस समय। जब नीड बेस्ड ट्रेन चली और धीरे धीरे जैसे सिस्टम्स को नॉर्मलाइजेशन की तरफ हमारा होने लगा और मूवमेंट ट्रैफिक नॉर्मल हो गया, तो उसके जीरो नंबर हटा के और उनके जो ओरिजिनल नंबर थे वो ट्रेन चला दी गई और जो स्पेशल फेयर थे वो हटा दिए गए हैं। चूँकि सारे अनरिजर्व्ड करना या उस तरह की जो आप शायद करना चाह रहे हैं, हमने बहुत सारी ट्रेन में कर भी दिया है। कोविड के प्रिकॉशंस को देखते हुए एक तो हम लोगों ने पहले प्रपोजल चलाया था, दिसंबर में काफ़ी ट्रेनों का किया भी था, वो जनवरी फरवरी में थोड़ी सी एक वेव आई थी तो बीच में रुक गए थे, लेकिन उस प्रक्रिया को फिर से आगे बढ़ाया जा रहा है। हम यूटीएस और अनरिजर्व कंपार्टमेंट भी बढ़ाएंगे। देखिए, कंसेशंस तो ये रेलवे बोर्ड से हम लोग इस पर चर्चा कर रहे हैं और ये रेलवे बोर्ड की पॉलिसी है, उसी के तहत हम सब लोग काम करते हैं।